Hello students, welcome to you. Today we are going to learn in your textbook English Balbharti, that is lesson number 14, I would like to be a lighthouse. Lighthouse. I would like to be a lighthouse. इसे क्या पढ़ते हैं? I would like, would, I would like to be a lighthouse, मतलब मैं एक lighthouse बन जाना चाहता हूँ। तो स्टूडेंट्स lighthouse क्या है सबसे पहले वो समझेंगे और उसके बाद इस पोएम को पढ़ेंगे जो कि बहुत ही बढ़िया और इंटरेस्टिंग है। देखिए, a loud lighthouse is a tower. Lighthouse क्या है? ये एक टावर या एक बिल्डिंग है और ये एक बड़ा सा स्ट्रक्चर है जो समंदर के किनारे होता है। देखिए यहाँ पर ये जो है लाइट हाउस होता है, एक बड़ी सी टावर बिल्डिंग होती है, एक बड़ी सी बिल्डिंग, बड़ा सा स्ट्रक्चर होता है जो इस ये जो दिख रहा है ना, ये सी है, समंदर है, इसके किनारे पर ये होती है। Okay, from the lighthouse big beams on flash of light are thrown out. तो ये जो फ्लैश, जो लाइट हाउस है, देखिए यहाँ से लाइट की जो बीम जा रही है ना, ये बड़ी बड़ी लाइट की बीम चलती है, ओके, वहां से निकलती है। This beam help ship at to at sea to navigate. तो रात के समय जो नाव समंदर में चलती है उन्हें रास्ता दिखाने का काम ये लाइट हाउस करता है। To find their way across the sea, मतलब पूरे समंदर में वो अपना रास्ता ढूंढ सके, किनारे पर आ सके, क्योंकि समंदर में जब रात हो जाती तो कुछ भी समझ में नहीं आता। ओके, वहां पे तो ना जमीन होती है, ना पहाड़ होता है, ना घर होते हैं, सब ऐसा मैदान जैसा होता है, पूरा पानी ही पानी जिधर उधर सब तरफ वाटर फैला हुआ होता है, जिसके कारण डायरेक्शन का पता नहीं लगता कि नाव को किस तरफ लेकर जाए। तो उस उस नाव को, उस बोट को, उस शिप को नेविगेट करने के लिए, क्या करने के लिए, नेविगेट करने के लिए मतलब रास्ता दिखाने के लिए लाइट हाउस का यूज होता है। To find their way across the sea they can tell the ship that there is a part port nearby. तो ये जो लाइट हाउस है, लाइट हाउस क्या बताता है शिप को कि अगर यहाँ पर लाइट हाउस है इसका मतलब इसके पास पोर्ट है। पोर्ट मतलब क्या, जहां पर शिप रुकती है, जैसे जहां पर ट्रेन रुकती है उसे रेलवे स्टेशन, जहां पर बस रुकती है उसे बस स्टेशन, जहां पर शिप रुकती है उसे पोर्ट कहा जाता है। It is safe to go near the port और that there are dangerous rock under the sea. तो देखिए कई बार ऐसा होता है कि समंदर के अंदर बहुत बड़े बड़े पहाड़, चट्टान, पत्थर, चट्टाने होती है, तो उससे नाव टकरा ना जाए, इसलिए वो रास्ता दिखाता है कि इस वे से आप चलिए तो आप पोर्ट तक पहुंच जाओगे। In days of old, modern means of communications like radio, mobile phone, internet were not available to people. पहले के जमाने में रेडियो, मोबाइल फोन, इंटरनेट ये सब अवेलेबल नहीं था। इस समय जो लाइफ थी बहुत दिक्कत वाली थी, मतलब बहुत सारी सुविधाएं स्टूडेंट्स वहां पर नहीं थी, जिसके कारण बहुत सी दिक्कतें हो जाती थी। आज अगर लाइट हाउस नहीं भी है ना तो भी शिप नेविगेट करके इतने सारे इंस्ट्रूमेंट अवेलेबल है कि आप एक अपने मोबाइल के हेल्प से बराबर उस जगह पर जा सकते हो जहां पर आपको जाना है। पर अगर ऐसा कुछ नहीं है, ओके, तो फिर लाइट हाउस हमें बहुत ज़्यादा यूजफुल होती है। इसलिए लाइट हाउस के बहुत ज़्यादा फायदे जो अभी भी है, पहले भी थे। और लाइट हाउस का काम है कि शिप को रास्ता दिखाना, मतलब भटके हुए को रास्ता दिखाना। आप समझ रहे हो यहाँ से। तो शिप जब समंदर में भटक जाती है, उसे रास्ता नहीं मिलता, तो उसे रास्ता कौन दिखाता है? लाइट हाउस। तो therefore the warning signal of lighthouse were very useful to ship. जो वार्निंग सिग्नल्स होते हैं वो लाइट हाउस से जो निकलते हैं वो शिप के लिए बहुत यूजफुल होते हैं, क्योंकि उनकी मदद से शिप चलती है। ओके, रास्ते उन, उनके मदद से जो रास्ते बनते हैं उनसे वो शिप चलती है। ओके, वो रास्ता उन्हें दिखाता है या फिर नेविगेट करता है। In today's age of radio, TV, internet, satellite service, many other facilities are available to ship and aeroplanes when they travel across the sea or sky. तो अभी कैसा है, अभी लाइट हाउस अगर नहीं भी रहेगा तो भी चलेगा, क्योंकि अभी के ज़माने में सारी चीज़ें, रेडियो है, टीवी है, इंटरनेट है, सैटेलाइट है, बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है। किसके लिए? शिप्स के लिए और एरोप्लेन के लिए। इसलिए लाइट हाउस बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। आज भी लाइट हाउस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लाइट हाउस अभी भी होती है। और आप कभी अगर सी शोर मतलब समुद्र किनारे जाए जहाँ पर पोर्ट है, वहाँ पर आप देखेंगे you will find that there are a lighthouse. वहाँ पर एक लाइट हाउस होती ही है जो, जो शेल्स होते हैं, जो शिप्स होती है, उन्हें वो नेविगेट करती है। तो इस पोयम में ले जो पोएट है वो कहना चाहते हैं, मतलब जिन्होंने इस पोएट को पोएम को लिखा वो कहना चाहते हैं, I would like to be a lighthouse, मैं एक लाइट हाउस बन जाना चाहता हूँ। I would like to be a lighthouse all scrubbed and painted white. मैं एक लाइट हाउस बन जाना चाहता हूँ, जो एक लाइट हाउस जिसका कलर पूरा व्हाइट कलर का हो। I would like to be a lighthouse and stay awake all night. वो कहते हैं कि मैं एक लाइट हाउस बन जाना चाहता हूँ और रात भर जागते रहना चाहता हूँ। To keep my eye on everything, मैं सब पर अपनी नजर रखना चाहता हूँ। That sails my patch of sea, मतलब उन सेल पर, मतलब उन नाव पर, उन शिप पर मैं अपनी नजर रखना चाहता हूँ जो इस समंदर में तैर रहे हैं। ओके, जो इस समंदर में चल रहे हैं, मैं उन भटके हुए को रास्ता दिखाना चाहता हूँ। I would like to be a lighthouse with the ships all watching me. मैं उन सभी की मदद करने के लिए लाइट हाउस बन जाना चाहता हूँ जो शिप्स मुझे देख रही है, मुझे वॉच कर रही है और मेरी मदद के सहारे वो अपने किनारे तक पहुंच रही है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो पोएट बता रहे हैं हमें, पोएट जो कहना चाहते हैं वो एक बहुत अच्छी बात है कि वो चाहते हैं कि वो एक लाइट हाउस बन जाए, और वो इसलिए बन जाए कि जो अंधेरे में भटक रहे हैं वो उनकी मदद करना चाहते हैं, जो नाव को रास्ता नहीं मिल रहा है उन्हें वो अपना रास्ता दिखाना चाहते हैं। तो इसलिए वो कहते हैं कि मैं एक लाइट हाउस बन जाना चाहता हूँ।
तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, ये लाइट हाउस बनने की जो कंसेप्ट है ना, ये पोयम की इसके पीछे की बहुत गहरी और बहुत अच्छी है। आप इस बात को अगर ध्यान से समझे तो किसी की मदद करना या किसी को अंधेरे से उजाले में लेके आना, किसी को भटके हुए को रास्ता दिखाना, ये बहुत अच्छी बात होती है स्टूडेंट। और यही पोएट कहना चाहते हैं कि मैं एक ऐसा इंसान बन जाना चाहता हूँ कि मैं लोगों की मदद करता रहूँ, मैं एक लाइट हाउस बन जाना चाहता हूँ कि मैं उन सभी भटके हुए नाव की मदद करता रहूँ। तो स्टूडेंट्स, आप चाहे लाइट हाउस बनिए या कुछ ऐसे कुछ बनिए, पर ऐसा इंसान बनिए, मतलब आप लाइफ में कुछ भी बनिए पर एक अच्छा इंसान बनिए, एक ऐसा इंसान जो लोगों की मदद करे, जो भटके हुए को रास्ता दिखाए। अगर आप वो बनते हैं, अगर आप में वो क्वालिटी है, तो आप इस दुनिया में सबसे ग्रेट पर्सन कहलाएंगे। आई होप दैट कि आप इस कहानी से, इस पोएम से जो मैसेज हमें पोएट देने की कोशिश कर रहे हैं कि वो एक लाइट हाउस बन जाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि मैं लोगों को, जो भटके हुए लोग हैं, उन्हें मैं रास्ता दिखाऊं, मैं लोगों की मदद करना चाहता हूं। पोएट कहते हैं मैं लाइट हाउस बन जाना चाहता हूं। तो ये बहुत अच्छी पोएम है स्टूडेंट्स। आई होप दैट ये पोएम आपको ज़रूर पसंद आई होंगी और इसमें आपको ज़रूर समझ में आया होगा कि लाइट हाउस क्या होता है, लाइट हाउस का वर्क क्या होता है और लाइट हाउस क्यों ज़रूरी होता है। सो स्टूडेंट्स, इसके कुछ छोटे से क्वेश्चन आंसर्स है जो हम इसमें पूरा करने वाले हैं। तो लिखा है answer the following question with the help of poem, what does lighthouse look like. Lighthouse कैसा दिखता है? तो lighthouse look like a tower building और अ टॉल स्ट्रक्चर। तो यहाँ लिखेंगे the lighthouse look like a tall building, tall building और स्ट्रक्चर और टावर। इतना भी लिख दिए तो भी चलेगा। What does a lighthouse do? Lighthouse क्या करता है? लाइट हाउस नेविगेट टू शिप। क्या करता है? Lighthouse, lighthouse navigate to ship.
Navigate to ship at night, वो रात में शिप को नेविगेट करता है। उसके बाद what does a light, uh, lighthouse watch, what does a lighthouse watch, lighthouse क्या दिखता है? ओके, तो lighthouse, what does a lighthouse watch, watch the ships on sea, जो समुद्र में जो शिप्स है उन शिप्स को वो देखता है। Okay, if you were to be an object what would you like to be, what would you like to do and then write about in short. देखिए जैसे पोएट इस लेसन में क्या करना चाहते हैं, इस पोएम में पोएट कहते हैं कि वो लाइट हाउस बनना चाहते हैं और लोगों की मदद करना चाहते हैं। तो आपको अगर एक मौका मिले कि आप भी कोई एक ऑब्जेक्ट बन जाए तो आप क्या बनना चाहते हैं? What would you like to be, आप क्या बनना चाहते हैं, आप कौन सी वस्तु बन जाना चाहते हैं। What would you like to do, आप फिर उस चीज, वो चीज बनकर आप क्या करना चाहते हैं। राइट अबाउट इन शॉर्ट। अगर आप कोई मुझसे पूछे तो मैं कहूँगा स्टूडेंट्स कि मैं एक बुक बन जाना चाहता हूँ, मैं वो बुक बन जाना चाहता हूँ जिसके अंदर बहुत सारी इंफॉर्मेशन हो, लोग उसे पढ़े और अपने लाइफ में सक्सेस हो जाए। तो स्टूडेंट्स आप भी अपने बारे में बता सकते हैं कि अगर आपको एक ऑब्जेक्ट चुनने का मौका मिले कि आप क्या बनना चाहते हो और फिर क्यों बनना चाहते हो, तो इसके बारे में ना आपको खुद से होकर लिखना है, जो ये आपका होमवर्क है। Okay, you have to write the answer of this question number 2 in yourself. Okay, so best of luck. I hope that कि आप इसका एक बहुत अच्छा आंसर लिखेंगे और आपके बेस्ट से बेस्ट आंसर की मैं, मैं मतलब आतुरता से मतलब बहुत मैं इंतजार करूंगा कि मेरे स्टूडेंट्स इसके बारे में क्या लिखना चाहेंगे। So students I hope that ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए हमारे चैनल को। तो मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।